नमस्कार दोस्तों, स्वाकत है आप सभी का एक बार फिसे दोस्तों जिष्ट महीने के बड़े मंगलवार के दिन कुर और चने का ये महा उपाय जीवन के हरकष्ट से मिल जाएगी आपको मुक्ति हनुमान जी के कृपा से जीवन में आपके होगी धनकी वर्षा दोस्तों हिंदु धर्मी जिष्ट महा के मंगलवार को बड़ा मंगलवार कहते हैं बड़े मंगलवार का हिंदु धर्म में विशिश महतु बताया गया है और आप लोग रोने भी यह बात देखी होगे कि जगे जगे पर जितने भी हनुमान भक्त होते हैं बेबड़े मंगलवार के दिन भंडारा लगाते हैं गरीबों को फरपेट भोजन खिलाते हैं इस महीने का इतना जादा महत्व क्यों है हिंदु धर्म शाहसों के अनुसार इस महीने में भगवान शीराम हनुवान जी से मिले थे कहा जाता है ये पूरे महीने हनुवान जी बहाराज बहुत ही जादा प्रसंद मुद्रा में होते हैं और अगर आप इस महीने के किसी भी मंगलवार को गुड़ और चनेगा यह उपाय कर लेते हैं जो हम आपको बतानी जा रहे हैं तो मानकर चलिए आपको साक्षात हनुवान को समर्पित होता है इसी तरह मंगलवार का दिन भागवान हनुवान जी को समर्पित होता है कहा जाता है कि इस दोरान आप कोई भी पूजा पाट उपाय करती हैं आपको साक्षात हनुवान जी की किर्पा प्राप्त होती है मंगल का दिन मंगल ग्रह को भी समर्पित होता है और जो मंगल ग्रह होता है दोस्तों वो आपके परिवार में कले कष्ट और दुर्गटना की बचे बनता है और मंगल ग्रह के स्वामी हनुमान जी महराज है अगर आप किसी भी मंगलवार के दिन कोई उपाय करेंगे तो आपको हनुमान जी की किर्पा प्राप्त होगी हनुमान जी महराज अपने हर भक्तों के संकट को हर लेते हैं इसलिए उनको संकट मूचिन कहा जाता है और अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में कभी भी आपको संकटों का सामना ना करना पड़े आपका मंगल ग्रह आपका हमेशा साहते तो दोस्तों मंगल वार के दिन आप गुड़ औचने के इस महा उपाय को जरूर कर लीजिए जो हम आपको बताने जा रहे हैं यकीन मानिये सिर्फ एक दिन की आपकी इस पूचा से आपको आपके मंगल ग्रह का उस प्रकार से साथ मिलेगा जिसके बाद आपका भागय हमेशा आपका साहते देगा आप जिस कारे को शुरू करेंगे उस कारे में आपको सफलता अवश्य ही मिलेगी दोस्तों हम मेंसे कई लोग गुड़ का सर्दियों में इस्तमाल करते हैं इसका सेवन करते हैं क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमान माना जाता है माना जाता है गुड़ का फिल ज़्यादा लापकारी गुड़ों से भरपूर होता है लेकिन आपको ये बात नहीं बता होगी कि गुर्णा के वल स्वास्त की दृष्टी से बलकि जोतिस की दृष्टी से भी बहुत जादा लापकारी होता है गुर्णा के वल आपके जीवन में आपको मिठास लाने में मदद करता है बलकि गुड का उपयोग करने पर आप अपने भागे का भी साथ पास सकते हैं लाल किताब के अनुसार तो यहां तक बताया गया है कि गुड का सीवन करने से जीवन की कई प्रकार की परिशानियां जो है वे खत्म हो जाती है जोति शास्त के अनुसार अगर आप गुड का सही प्रकार से प्रयोग करते हैं तो आपके जीवन में चल रही नौकरी ब्यापा धनकर स्वास्त जैसी समस्याओं से आपको मुक्ती मिल सकती है और अगर आपने बड़े मंगलवार के दिन गुड का यह उपाय कर लिया जो हम आपको इस बीडियो में बताने जा रहे हैं तो आपको साक्षाद बर्जरंग बली जी का आशिवाद और बादान प्राप्त हो सकता है दोस्तों गुड एक बड़ी साधरन सी चीज है और बड़ी आसानी से मिल जाता है लेकिन इसका उपाय कैसे करना है यह हर किसी को पता नहीं होता वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मंगलवार के दिन कैसे सिर्फ एक दिन का आप उपाय करके साक्षाद बज्रंपली जी का बड़ान और आश्रवार प्राप्त कर सकते हैं जिसकी बाद आपको अपने जीवन में किसी भी प्रकार की परिशानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा आप जिस कारे को शुरू करेंगे उस कारे में आपको सफलता प्राप्त होगी इसलिए अगर आप भी चाहते हैं कि हनुआन जी की कृपा आपके और आपके परिवार पसदे बनी रहे हनुआन जी के आश्रवास से आप अपने जीवन में बहुत उन्नती करें बहुत आगे बढ़ें हनवान जी के आशिवास से आप अपने जीवन में बहुत तरक्की करें और अगर आप सच्चे हनवान भक्त हैं तो पूरी शद्धा और पूरी विश्वास के साथ पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तुरंद जै शीराम जै हनवान जी महरा जरूर लिखें दोस्तों बहुत ध्यान देजिए गुड़ साथारन से चीज है गुड़ और चने के बारे में एक बात कही जाती है गुड़ जो होता है वो आपके जीवन से कष्टों को दूर कर देता है आपके जीवन के कष्टों को सोख लेता है और आपके जीवन में इस वीडियो में जो आपको हम उपाई बताने जा रहे हैं दोस्तों वो इतना सरल उपाई है जिसको अगर आपने सही तरीके से कर लिया तो मान का चलिए हनुमान जी की किरबा आपको मिलना तै है तो कौन कौन से उपाई हैं जो आपके जीवन को बदल कर रख सकते हैं आपके भागे में चमक ला सकते हैं चलिए एकिक करके सारे उपाईों के बारे में मैं आपको बताती हूँ लेकिन इससे पहले आपसे हाठ चोड़ कर निवेदन करती हूँ कि वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा दोस्तों देखे सबसे पहला उपाई मंगर ग्रह को मजबूत बनाने का महा उपाई है यदि आप अपने जीवन में कोई भी कारे करते हैं उस कारे में सफलता नहीं मिल पा रही है जीवन में दुरभाग्य आपके पीछे पड़ा गया है रोज लड़ाई जगड़ा आपके घर में होता है आपको कारे कहने जा रहे हैं उस कारे को कहने से पहले ही बहुत सारी दुबधाएं आ जाती है बहुत सारी संकट आ जाती है तो इसकी मुख्य बज्जे क्या हो सकती है दोस्तों आपका मंगल ग्रह बहुत ही कमजू रही है यह उपाई कैने के बाद आपका मंगल ग्रह बढ़ा ही मजबूत हो जाएका, आपको क्या कारना है? आपको 500 ग्राम गुड़ लेना है और 500 ग्राम ग्यहुं लेना है इसे लिए जाकर आपको किसी भी हनवान मंदिर में दान कर देना है यह उपाई आप सुभे से शाम तक मंगलवार के दिन अगर कर लेते हैं तो मान कर चलिए मंगल ग्रह का वो साथ आपको मिलेगा कि आपके जीवन में आपको तरक्की करने से कोई भी नहीं रोख पाएगा दूसरा उपाई है मनुकामना पूर्ती का महा उपाई आपकी कैसी भी मनुकामना है आप चाहते हैं वे मनुकामना पूरी हो जाए तो प्राचेन काल के समय से एक ऐसा उपाई चला आ रहा है जिसको करने के बाद आपकी मनुकामना अवश्य ही पूरी हो जाएगी 500 ग्राम आप गुर लीजिए और एक सिक्का लीजिए किसी लाल रंग के कपड़े में बान कर एक पोटली बना लीजिए और इसको ले जाकर आप हनमान बंदिर में दान कर दीजिए अगर यह उपाई आपने मंगलवार के दिन कर लिया तो कैसी भी मनुकामना हो हनमान जी महराज की करबा से पूरी हो जाएगी 30 माइं ढ़ाई चक्री स बच्छने का आहा उपाई दोस्तों अगर आपके घर में लडाई चक्रणा रोज हू रहा है आप बड़े ही परिशान हैं, आप जहते हैं आपके घर में लड़ाई चगड़ा होने बंद हो जाए, आपके घर की उन्नती हो, आपके घर की बरकत हो, हनुमान जी की किरपा आप पर सदय बनी रहे, तो दोस्तों यह उपाई कर दीजे, जो हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों आधा किलो आप गुड़ और 200 ग्राम चना लेकर हनुमान जी की मंदिर में जाकर दान कर दीजे, इतना अगर आपने उपाई कर लिया, तो आपके घर की बरकत होगी, आपके घर पर जो रोज लड़ाई चगड़ा ग्रह कलेश बना हुआ है, वह खत्म हो जाएगा, ह आपके नौकरी नहीं लग पा रही है, आप चाहते हैं कि आपके नौकरी लग जाए, तो ये महा उपाई कर लीजे, जो हम आपको बताने जा रहे हैं, मंगलवार के दिन आपको यह उपाई करना है, इसके लिए आप अपने घर में 11 रोटी बनवाए, ये 11 रोटी बनवाने इतना कहने के बाद अवश्य ही आपकी नौकरी लग जाएगी हनवान जी की किरपा से आपके उपर जो भी बाथाएं आ रही होंगी जिन बाथाओं की बचे से आपकी नौकरी नहीं लग पा रही है वह बाथाएं भी जल्द ही दूर हो जाएंगी वो बाथाएं हर्चाएंग तो दोस्तों आप इस उपाये को जरूर कीजिए जो हम आपको बताने जा रहे हैं अवश्य ही आपकी वेफिसूल खर्ची बंद हो जाएगी दोस्तों देखी अगर आप अपने घर में देख रहे हैं कि पैसा आ रहा है लेकिन पैसा टिक नहीं रहा है वेफिसूल की चीजों म बड़ी बड़ी जैसे भी आप लेना चाहें ले सकते हैं और कम से कम आधा किलो आपको चना लेना है अब आपको साथ गुर्की भेली और चना लेकर हनवान जी के मंदिर में जाना है और इसके बाद आपको एक गुर्की भेली का हनवान जी को फोग लगाना है और थोड़े से चने का फोग लगाना है बागी चने और गुर्की भेली का आपको मंदिर के बाहर बैटे भिक्षुक को दान कर देना है ऐसा करने से दोस्तों आप देखेंगे कि आपके जीवर में वेफिजूल खर्ची होना बंद हो जाएगी आपके जीवर में पैसा आना शुरू हो जो पैसा आएगा भी दुकेगा भी और टिकेगा भी और उस पर बहुत जादा ब्रध्धी भी होगी दोस्तों यह उपाय आज का नहीं है प्राचीन समय का यह उपाय है इस उपाय को करने के बाद आप खुद देखेंगे कि कैसे आपके जीवर में सकारात्म बदलाव आते हैं दोस्तों अगर आपकोय संपत्थी खरीदना चाहते थे और किसी परेशानी की बिज़से संपत्ती नहीं खरीद पाई तो क्या कई ना है दोस्तों हम आपको एक बहुत आसान उपायब बताने जा रहे हैं आपको कम से कम एक किलो गुड़ लेना है बहुत थ्यान से सुन कर दीजिए दोस्तों Eğer इतना सा उपाय अपने कर लिया तो संपत्ति लेने के लिए आप परेशान है संपत्ति को लेने के लिए लाख प्रयास कर रहे थे किसी कारणवाश खरीद नहीं पाए थे इतना उपाए कहने से वह संपती अवश्य ही आपकी हो जाएगी दोस्तों उमीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी प्लीस लाइक शेर और सब्सक्राइब थैंक्स फॉर वाचेंग